नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम हाल ही में जो हमारा विंटर ओलंपिक समाप्त हुआ है उससे जुड़े हुए करंट अफेयर के प्रश्न और आपकी विभिन्न प्रकार की परीक्षाओं में जो विंटर ओलंपिक से इससे पहले प्रश्न पूछे जा चुके हैं उन सारे प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल है वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या KV Guruji dot in के ऊपर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो की हम शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि 27 फरवरी को एक बहुत ही बड़ा स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है Unacademy के ऊपर। तो अगर आप इस टेस्ट में हिस्सा लेना चाहते हैं तो नीचे पिन कमेंट में आपको एक लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप KV10 code use करके इस टेस्ट में इनरोल कर सकते हैं। तो बिल्कुल फ्री टेस्ट है और यहाँ पर आप बहुत सारी प्राइज जीत सकते हैं। टेस्ट के बारे में जो डिटेल है वह मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है कि किस वर्ष पहली बार शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन किया गया था? आप सभी को ये पता होगा कि जो हमारा पहला ओलंपिक खेल था वो आपका समर ओलंपिक खेल था और वो हुआ था 1896 में एथेंस में। लेकिन जब हम लोग शीतकालीन ओलंपिक की बात करते हैं तो पहला जो शीतकालीन ओलंपिक है ये हुआ था सेमानिक्स में, जो कि आपको मिलेगा फ्रांस में। तो दोनों चीज़ें आपको ध्यान रखनी है कि पहला जो शीतकालीन ओलंपिक है वह 1924 में हुआ था और अगर आपसे पूछा जाए कि कहां पर या किस देश में हुआ था तो सेमानिक्स इसका नाम है और ये आपको मिल जाएगा फ्रांस में। तो ऑप्शन यहां पर ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि हमारे देश भारत ने किस वर्ष पहली बार शीतकालीन ओलंपिक में हिस्सा लिया था? तो ध्यान रखिएगा, हमारे देश ने पहली बार हिस्सा लिया था 1964 में। कौन से साल? 1964 में हमारे देश ने हिस्सा लिया था। तो ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं कि 1964 का जो ओलंपिक खेल है ये ऑस्ट्रिया के इंसब्रक में हुआ था 29 जनवरी से 9 फरवरी तक, और इसमें पहली बार हमारे देश ने हिस्सा लिया था। तो ऑप्शन सी होगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 में जो शीतकालीन ओलंपिक है इसका आयोजन कहां पर किया गया? तो ध्यान रखिएगा, चीन की राजधानी जो है वह आपको बीजिंग में मिलेगी और यही बीजिंग में शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन किया गया 2022 में, यानी कि इस प्रश्न का ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। अब एक बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य आपको ध्यान रखना है। देखिए, अगर हम लोग बीजिंग की बात करते हैं तो आपको पता होगा कि 2008 का जो ओलंपिक खेल है, जो कि हमारा समर ओलंपिक खेल था, वो भी आपके बीजिंग में ही हुआ था, पता ही होगा आपको। और इस साल विंटर ओलंपिक हुआ है, यानी कि बीजिंग आपके दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जहां पर समर ओलंपिक और विंटर ओलंपिक दोनों हो चुके हैं। तो ये पॉइंट आपको जरूर ध्यान रखना है। ऑप्शन फिलहाल के लिए यहां पर डी होगा बीजिंग करेक्ट।
अगला प्रश्न है कि 2022 में आयोजित जो शीतकालीन ओलंपिक खेल है इसका शुभंकर क्या रहा है? तो ध्यान रखिएगा, काफी महत्वपूर्ण है, मैस्कॉट अक्सर आपसे पूछे जाते हैं। तो इसका शुभंकर था बिग ड्वैन ड्वैन। क्या था? बिग ड्वैन ड्वैन इसका शुभंकर था। ऑप्शन यहाँ पर डी होगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं, ये आपका बिग ड्वैन ड्वैन है। और आपको पता होगा कि जो चाइना देश है उसका जो राजकीय पशु है वो है जायंट पांडा। जायंट पांडा देश है, मतलब वहाँ का राजकीय पशु है। तो उसी के ऊपर इन्होंने इसके मैस्कॉट को रखा है जिसका नाम है बिग ड्वैन ड्वैन। तो ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि शीतकालीन पैरा ओलंपिक गेम्स 2022 का शुभंकर क्या रहा है? तो शीतकालीन और शीतकालीन ओलंपिक खेल और शीतकालीन पैरालंपिक खेल दोनों एक साथ में हुए हैं। ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो इसका शुभंकर है वो आपका रहा है सुए रोन रोन। क्या है? सुए रोन रोन इसका शुभंकर है। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब सुए रोन रोन है क्या? तो आप देख सकते हैं ये सुए रोन रोन है जो कि एक प्रकार का लालटेन है। तो ये आपके फसल की कटाई, प्रकाश और उत्सव का प्रतीक होता है। तो ऑप्शन हमारा बी होगा फिलहाल के लिए करेक्ट। अगला प्रश्न भी काफी महत्वपूर्ण है कि 2022 का जो हमारा विंटर ओलंपिक्स रहा है इसका ध्येय वाक्य क्या था, यानी कि इसका मोटो क्या रहा है। तो इसका ध्येय वाक्य रहा है together for a shared future. क्या रहा है? Together for a shared future. ये हमारा 2022 के विंटर ओलंपिक का ध्येय वाक्य है, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन बी होगा करेक्ट। तो जरूर इसके बारे में ध्यान रखिएगा, इस साल के विंटर ओलंपिक का ध्येय वाक्य था together for a shared future. और चलिए आपके लिए यहीं से प्रश्न है, आपको बताना है पिछले साल जो हमारा समर ओलंपिक हुआ था टोक्यो में, उसका मोटो क्या था, यानी कि उसका ध्येय वाक्य क्या था, ये आप मुझे कमेंट में बताएंगे। अगला प्रश्न है कि 2022 विंटर ओलंपिक के ओपनिंग समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे? तो आपको ध्यान रखना है कि जो ओपनिंग समारोह था इसमें हमारे देश के जो स्कीइंग के खिलाड़ी आरिफ खान हैं वो आपके ध्वजवाहक रहे थे, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा, ओपनिंग सेरेमनी में तो आपके आरिफ खान ध्वजवाहक थे, जबकि क्लोजिंग सेरेमनी में कोई भी हमारे देश की तरफ से ध्वजवाहक नहीं, नहीं रहा था। तो ऑप्शन फिलहाल डी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2022 का ये जो विंटर ओलंपिक हुआ है इसमें कुल कितने खेल शामिल थे? तो देख सकते हैं इसमें टोटल 7 खेल शामिल थे। कितने थे? टोटल 7 खेल शामिल थे, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब आपको यहाँ से एक बहुत ही महत्वपूर्ण चीज ध्यान रखनी है कि अगर आपसे खेल की बात की जाए तो टोटल आपके 7 खेल थे। अब 7 खेल के आपके 15 कैटेगरी थी इसमें और टोटल आपके 109 इसमें इवेंट हुए हैं। तो ये ध्यान रखिएगा 109 इवेंट थे 7 स्पोर्ट में, जो कि 15 भागों में आपका बटा हुआ था। तो ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि उन्नीस Winter Olympics में पहले भारतीय के रूप में शामिल जेरेमी बुजाकोस्की किस खेल से संबंधित थे? तो इनका नाम आपको जरूर ध्यान रखना है क्योंकि ओलंपिक में शामिल होने वाले ये पहले भारतीय थे और ये हमारे संबंधित थे स्कीइंग से। किससे? स्कीइंग के ये खिलाड़ी थे, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं मुख्य रूप से ये जो आपके जेरेमी बुजाकोस्की हैं ये आते हैं लिथुआनिया से, लेकिन लिथुआनिया से आने के बाद में इनके जो माता पिता हैं वो भारत में बस गए थे। तो 1964 में जब पहली बार हम लोग विंटर ओलंपिक में शामिल हुए थे तो जो हमारी टीम गई थी उसमें शामिल थे जेरेमी बुआ बुजाकोस्की। तो ध्यान रखिएगा ये स्कीइंग के प्लेयर थे। ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि अगर कभी आपसे ये पूछा जाए कि हमारे देश का मतलब भारतीय मूल के या भारत के मेन कैटेगरी में से कौन था जो कि विंटर ओलंपिक में शामिल हुआ था, तो ये थे गुलदेव साहब। ये उन्नीस सौ अट्ठानवे के ओलंपिक में गए थे और ये हमारे स्लैलम के प्लेयर हैं। किसके? स्लैलम के ये प्लेयर हैं। अगला प्रश्न है कि 1988 ओलंपिक में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला विंटर ओलंपियन कौन बनी है? तो अगर आपसे पूछा जाए कि ओलंपिक में शामिल होने वाली पहली महिला कौन है विंटर ओलंपिक में, तो इनका नाम है शैलजा कुमार। क्या नाम है? शैलजा कुमार नाम है। ऑप्शन फिलहाल के लिए बी हो जाएगा करेक्ट। तो ये देख सकते हैं ये शैलजा कुमार हैं जो कि आपके स्लैलम के ही प्लेयर हैं और इन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे के ओलंपिक में हिस्सा लिया था। अगला प्रश्न है कि छह बार विंटर ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाले एकमात्र भारतीय खिलाड़ी कौन हैं? तो अगर हम लोग इन भारतीय खिलाड़ी की बात करते हैं तो इनका नाम है शिव केशवन। क्या नाम है? शिव केशवन इनका नाम है। इन्होंने उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर के जो हमारा 2018 रहा है वहां तक के हर ओलंपिक में क्वालिफाई किया। टोटल छह बार इन्होंने क्वालिफाई किया हुआ है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा फिलहाल के लिए करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि ये हमारे ल्यूज के प्लेयर थे। ल्यूज एक प्रकार का गेम होता है, उसके ये खिलाड़ी थे। छह बार ये ओलंपिक में गए थे, लेकिन फिर भी आपको ये ध्यान रखना है कि इन्होंने अपने ओलंपिक कैरियर में विंटर ओलंपिक में कोई भी मेडल नहीं जीता है। क्लियर? तो ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि शीतकालीन ओलंपिक 2022 में क्वालिफाई करने वाला एकमात्र भारतीय खिलाड़ी कौन था? तो एकमात्र भारतीय खिलाड़ी की बात करें, ये रहे हैं आरिफ खान। कौन रहे हैं? आरिफ खान एकमात्र भारतीय खिलाड़ी थे जो कि स्कीइंग में शामिल हुए थे इस साल ओलंपिक में। ये भी कोई मेडल नहीं जीत पाए हैं और ध्यान रखिएगा ये आते हैं जम्मू कश्मीर से। तो ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि फरवरी 2022 में जो आपका विंटर ओलंपिक समाप्त हुआ है, इसमें कौन से देश ने सबसे ज़्यादा पदक जीता है? तो ये प्रश्न काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। सबसे ज़्यादा जो मेडल है उसको जीता है नॉर्वे ने। किसने जीता है? नॉर्वे ने सबसे ज़्यादा मेडल जीता है यहाँ पर, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये आपकी पदक तालिका है। नॉर्वे ने टोटल 37 मेडल जीते जिसमें 16 गोल्ड थे।
जर्मनी दूसरे पर रहा जिसने टोटल 27 मेडल जीते, 12 गोल्ड रहे। चाइना इसमें भी तीसरे नंबर पर है जिसने टोटल 15 मेडल जीते और इसमें आपके 9 थे गोल्ड। तो ये आपको ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि विंटर ओलंपिक 2022 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो अगर हम लोग अपने देश की बात करते हैं तो हमने भैया कुछ नहीं जीता है। इवन 2022 ही नहीं, हमारे देश का जो पूरा विंटर ओलंपिक का इतिहास है 1964 से लेकर के अब भी हम लोग पहले पदक का इंतजार कर रहे हैं। ना जाने ये इंतजार कब पूरा होगा। फिलहाल के लिए आपको ध्यान रखना है कि यहाँ पर ऑप्शन डी होगा करेक्ट, यानी कि भारत ने इसमें कोई भी मेडल नहीं जीता है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट। आखिरी प्रश्न है कि विंटर ओलंपिक्स के इतिहास में सबसे ज़्यादा मेडल जीतने वाले खिलाड़ी कौन हैं? तो ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। ध्यान रखिएगा, इनका नाम है मारित बोजोर्गे। क्या नाम है? मारित मारित बोजोर्गे इनका नाम है। ये आपके नॉर्वे देश के ही प्लेयर हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। ये देख सकते हैं मारित बोजोर्गे इनका नाम है, नॉर्वे के खिलाड़ी हैं, क्रॉस कंट्री इनका स्पोर्ट है। इन्होंने अपने कैरियर में टोटल 15 मेडल जीते हुए हैं, जिसमें से 8 गोल्ड मेडल हैं, 4 यहाँ पर सिल्वर हैं और 3 आपको मिलेंगे कांस्य पदक। तो नाम है मारित बोजोर्गे, नॉर्वे के खिलाड़ी हैं। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो इस प्रकार से विंटर ओलंपिक से जुड़े हुए जो भी जीके के प्रश्न थे उन सभी को हमने डिस्कस कर लिया है। तो इसकी जो पीडीएफ है वो आप लोग KV Guruji dot in या फिर KV Guruji Telegram channel से डाउनलोड कर सकते हैं और इसको 2-3 बार रिवाइज अच्छे से कर लीजिएगा। वीडियो को समय देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार मैं आपको फिर से बता दूं कि आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में एक लिंक मिलेगी, उसके ऊपर क्लिक करके 27 फरवरी को जो Unacademy के ऊपर बहुत ही शानदार टेस्ट होने वाला है इसमें आप शामिल हो सकते हैं। बैंक के लिए ये टेस्ट दिन में 10 बजे होगा, एसएससी के लिए 2 बजे होगा और रेलवे के लिए होगा ये आपके शाम को 5 बजे। रैंक 1 लैपटॉप जीत सकता है, मतलब जीतेगा। रैंक 2 से 6 को स्मार्टफोन दिया जाएगा, 7 से 16 को वायरलेस एयरपॉड मिलेगा, 300 जो हमारे लकी विनर होंगे उनको अमेजन का एक एक हज़ार रुपये का गिफ्ट वाउचर मिलेगा और 400 विनर को यहाँ पर Unacademy का स्कॉलरशिप मिलेगा। तो बहुत ही बड़ा टेस्ट है, अगर आप चाहें तो इसमें ज़रूर शामिल होइए और अपने दोस्तों को भी शामिल कराइए। बिल्कुल फ्री टेस्ट है, बस आपको ध्यान केवल इतना रखना है कि जब आपसे कोड पूछा जाए तो यहाँ पर कोड यूज करिएगा KV10। 23 फरवरी से नए बैच शुरू हो रहे हैं तो इन बैचेज को भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, अगर आपके कोई सवाल हैं या Unacademy का कोई कोर्स आपको परचेज करना है और उसके ऊपर भी आप लोग मैक्सिमम डिस्काउंट चाहते हैं तो फिर आप इस नंबर के ऊपर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।